अगर आपने अपने ऑफिस में इलेक्ट्रिक वर्क करवाया है, किसी इंडिविजुअल पर्सन को आपने अपने ऑफिस का इलेक्ट्रिक कॉन्ट्रैक्ट वर्क दिया है, तो इसकी अकाउंटिंग आपको कैसे करनी है ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जब आप किसी इंडिविजुअल पर्सन को कोई भी कॉन्ट्रैक्ट देते हैं और उनसे इस टाइप की सर्विस लेते हैं तो उसके ऊपर टीडीएस एप्लीकेबल होता है। इस टाइप की सर्विस जो है अंडर टीडीएस के फॉल होती है। अगर आप ऐसी सर्विस ले रहे हैं तो 194 सी सेक्शन में आपको टीडीएस डिडक्ट करना होगा। एंड इसमें जो टीडीएस का रेट है वो सारी चीज़ें मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगी। तो अगर किसी ऐसे पर्सन को आपने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अपने ऑफिस का इलेक्ट्रिक वर्क दिया है तो कैसे इसकी अकाउंटिंग करेंगे, कैसे सारी चीज़ें हम करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली इस वीडियो में बताने वाली हूँ। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग से मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, मैंने एक और चैनल क्रिएट किया है इंग्लिश लैंग्वेज में, Suman Education hub इंग्लिश उस चैनल का नेम है। इसी चैनल के नीचे आपको वो भी चैनल शो होगा, तो उस चैनल को भी अप्रिशिएट कीजिए, उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए, सो दैट वो चैनल भी ग्रो हो सके एंड जिनको भी इंग्लिश में अकाउंटिंग का वर्क सीखना है वो इंग्लिश में अकाउंटिंग का वर्क सीख सके। तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। एंड अगर कोई क्वायरी होती है, आपकी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन मैं आपको दूंगी। एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरे किसी भी वीडियोस को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
यहाँ पे मैंने एक डिटेल प्रिपेयर की है। यहाँ देखिए Suman sharma हैं जो कि कॉन्ट्रैक्टर हैं और हमने इनको इलेक्ट्रिसिटी कॉन्ट्रैक्ट वर्क दिया था टू लाख रुपीस का ऑफिस के वर्क के लिए। तो यहाँ पे जो हमने इनको पेमेंट किया है वो नीचे मेंशन किया है कि कब कब हमने पार्ट वाइज पेमेंट किया है। तो सबसे पहला हमने इनको टू लाख रुपीस का कॉन्ट्रैक्ट वर्क दिया है इलेक्ट्रिसिटी का, और जो पहला हमने पेमेंट किया है फर्स्ट अप्रैल को टेन थाउजेंड किया है, सेकेंड अप्रैल को हमने किया है ट्वेंटी थाउजेंड का, फर्स्ट मई को किया है, एंड थर्ड पेमेंट हमने किया है फर्स्ट जुलाई को फिफ्टी थाउजेंड का। अगर आप किसी पर्सन से कॉन्ट्रैक्चुअल वर्क लेते हैं तो ये सर्विस टीडीएस में फॉल होती है, टीडीएस सेक्शन 194 सी में। यहाँ पे दो टीडीएस के रेट हैं। अगर इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ से आप ये सर्विस लेते हैं तो वन परसेंट टीडीएस डिडक्ट करना है, और किसी कंपनी से या फिर पार्टनरशिप फर्म से लेते हैं तो टू परसेंट टीडीएस आपको यहाँ पे डिडक्ट करना होता है। और इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट है सिंगल बिल थर्टी थाउजेंड का होना चाहिए, या फिर पूरे एग्रीगेट ईयर में किसी एक पर्टिकुलर पार्टी से ट्रांजैक्शन वन लाख रुपीज़ तक का है तो वहाँ पे आपको टीडीएस डिडक्ट करना होता है। तो ये थ्रेशोल्ड लिमिट थी, हमने 194 सी सेक्शन में डिस्कस किया। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अगर आप काम करवा रहे हैं तो इन सब कंडीशंस को देखते हुए आपको करना है। तो यहाँ पे हमने तीन पेमेंट दिए हैं। सबसे पहला पेमेंट हमने दिया है टेन थाउजेंड का, सेकेंड पेमेंट हमने किया है ट्वेंटी थाउजेंड का एंड थर्ड पेमेंट हमने किया है फिफ्टी थाउजेंड का। तो यहाँ पे देखिए हम इसकी अकाउंटिंग को कैसे करेंगे। जो सबसे पहला बिल है टेन थाउजेंड का, ये इसने थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं क्रॉस की है। सेकेंड पेमेंट हमने किया है ट्वेंटी थाउजेंड का, उसने भी क्रॉस नहीं की है। अब चलिए इसको tally prime में कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो tally prime को ओपन कर लीजिए और गेटवे ऑफ Tally से we press करके सबसे पहले मैं आपको शो करती हूँ कि जो हमने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का वर्क दिया है Suman sharma को Electricity का टू लाख रुपीज़ का, तो यहाँ दो टाइप से आप कर सकते हैं। सबसे पहले आप जो बुकिंग कर सकते हैं क्योंकि इंडिविजुअल पर्सन है, इनवाइस आपको रेज नहीं करेगा, लेटर हेड पे वो दे सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट का जो भी वर्क है साइन करके या किसी पेपर पे दे सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे बुकिंग कर लेंगे टू लाख रुपीज़ की। उसके बाद हम जो पार्ट वाइज पेमेंट कर रहे हैं उसकी एंट्री कर लेंगे। तो आप पेमेंट की भी एंट्री कर सकते हैं, बाद में भी जो जर्नल वाउचर के थ्रू एंट्री करके इसको प्रॉपर अकाउंटिंग करनी है तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। मैं आपको जैसे शो कर रही हूँ। तो ऑल्ट सी प्रेस करेंगे और आप Suman sharma नाम से जो कॉन्ट्रैक्टर हैं उनका लेजर हम क्रिएट कर लेंगे। ब्रैकेट में आप मेंशन कर दीजिए कि Electricity कॉन्ट्रैक्टर है ये, तो इससे रिकॉल हो जाएगा जब भी आप लेजर देखेंगे। ग्रुप आप सेलेक्ट कर लीजिए अंडर सनरी क्रेडिटर्स। अगर एड्रेस है तो एड्रेस कर लीजिए कॉन्ट्रैक्टर का फिल। एंड यहाँ पे आपको पैन नंबर फिल करना है, आप बिल्कुल भी ना भूले पैन नंबर फिल करना, otherwise twenty percent flat T D S आपको डिडक्ट करना होगा कॉन्ट्रैक्टर का। और रजिस्ट्रेशन में अनरजिस्टर कर लीजिए क्योंकि इंडिविजुअल है। अब यहाँ पे Suman sharma जो है एक लेजर हो गया, सेकेंड लेजर भी मैं आपको शो करती हूँ कैसे क्रिएट करना है। अगर आप चाहें तो इसका Electricity एक्सपेंसेस करके भी लेजर क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप री, रिपेयर एंड मेंटेनेंस का लेजर क्रिएट करके इसकी बुकिंग कर सकते हैं। तो रिपेयर एंड मेंटेनेंस का लेजर ऑलरेडी मेरे पास क्रिएट है, मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आप क्रिएट करेंगे। यहाँ देखिए रिपेयर एंड मेंटेनेंस सर्विसेज जो मैंने लेजर क्रिएट किया है अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, और उसके बाद जीएसटी के ऊपर not applicable तब होगा जब आप इंडिविजुअल एच यू एफ से ये सर्विस ले रहे हैं। अगर आप कोई इनवाइस रिसीव करते हैं, रजिस्टर्ड पार्टी है तो जीएसटी एप्लीकेबल होगा। अब यहाँ पे टू लाख रुपीज़ का जो इनवाइस यहाँ पे हम जो बुक कर रहे हैं टू लाख रुपीज़ का कर रहे हैं, और यहाँ पे क्रेडिट क्या हो जाएगा, Suman sharma जो Electricity कॉन्ट्रैक्टर है।
वो यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा। नरेशन आप मार्क कर सकते हैं कि जो आप Electricity वर्क करवा रहे हैं वो पूरे ऑफिस का करवा रहे हैं, क्या-क्या करवा रहे हैं डिटेल में आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं कि फर्नी Electricity में आप क्या-क्या फिटिंग करवा रहे हैं, क्या है, सारा डिटेल में आप यहाँ नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं। तो इस टाइप से हमने यहाँ पे बुकिंग कर लिया है Suman sharma नाम से टू लाख रुपीज़ का। अब इसको हम सेव कर लेते हैं। इस टाइप से आप भी बुकिंग कर सकते हैं। अब उसके बाद जो हमने पेमेंट किया है उसकी एंट्री हम कर लेते हैं। तो सबसे पहला मैं आपको शो करती हूँ, पहले हम देख लेते हैं इसका लेजर। तो गो टू में चलेंगे, लेजर रिपोर्ट्स में, then laser voucher में, एंड यहाँ से Suman sharma जो Electricity कॉन्ट्रैक्टर है उसका हमने जो लेजर क्रिएट किया था वो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे जो टू लाख रुपीज़ का हमने बुकिंग किया है वो आपको यहाँ पे शो हो रहा है क्रेडिट साइड में। It means कि हमें टू लाख रुपीज़ Suman sharma को देना है। अब इसके बाद यहाँ पे हम यहीं से जो हम पेमेंट हमने पार्ट वाइज किया है वो सारे पेमेंट की एंट्री हम यहाँ पे करेंगे। ऑल्ट ए प्रेस करके अब यहाँ पे आपको पेमेंट की एंट्री करनी है जो हमने पेमेंट इनको दिया हुआ है। तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस कर लीजिए तो वाउचर ऐड हो जाएगा। राइट हैंड साइड से आपको पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद एफ टू प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहला जो हमने पेमेंट किया था फर्स्ट अप्रैल को किया था, तो फर्स्ट अप्रैल का डेट हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए डेबिट कौन होगा कौन क्रेडिट होगा वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। तो Suman sharma डेबिट होंगी, जो रिसीवर होता है वो डेबिट होता है और हम अपने बैंक से दे रहे हैं तो बैंक हमारा क्रेडिट होगा। तो Suman sharma के लेजर को हम कर देंगे डेबिट टेन थाउजेंड से और हम अपने बैंक को कर देंगे क्रेडिट। नरेशन में आप मार्क कर दीजिए कि आपने जो पे किया है वो Suman sharma को किया है फॉर Electricity कॉन्ट्रैक्ट वर्क। अब यहाँ पे सबसे पहला जो पेमेंट का एंट्री है हम उसको सेव कर लेते हैं। सेकेंड एंट्री हम कर लेते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे टू लाख रुपीज़ की बुकिंग की थी हमने, टेन थाउजेंड का पेमेंट कर दिया है। अब बैलेंस शो हो रहा है वन पॉइंट नाइन ज़ीरो लाख। इसी टाइप से जैसे जैसे आप पेमेंट करते जाएंगे पेमेंट का जो हमारी जो आउटस्टैंडिंग है वो कम होते जाएगी। अब यहाँ पे सेकेंड ऑल्ट ए प्रेस कर लेते हैं। अगेन हम राइट हैंड साइड से पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे। अगेन Suman sharma डेबिट हो जाएंगी। तो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड हम जो कॉन्ट्रैक्टर हैं उनको पे कर रहे हैं। अगेंस्ट रेफरेंस में सेलेक्ट कर लीजिए किस इनवॉइस के अगेंस्ट कर रहे हैं, इसको हम सेव कर लेंगे। तो सेकेंड पेमेंट भी हमने कर लिया है। अब थर्ड पेमेंट हम कर लेते हैं। तो यहाँ थर्ड पेमेंट हमने किया है फिफ्टी थाउजेंड का फर्स्ट ऑफ जुलाई को। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ जुलाई में एक और हम पेमेंट की एंट्री करेंगे।
यहीं से ऑल्ट ए प्रेस कर लीजिए, राइट हैंड साइड से पेमेंट वाला वाउचर आप सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे Suman sharma अगेन डेबिट हो जाएंगी with fifty thousand rupees. Against reference में सेलेक्ट कर लीजिए और बैंक आपका हो जाएगा क्रेडिट। अब हमने यहाँ पे सेव कर लिया है। अब आप देखेंगे तो टोटल हमने जो पेमेंट किया है एटी थाउजेंड का कर दिया है। अब जो थ्रेशोल्ड लिमिट देख लेते हैं तो थ्रेशोल्ड लिमिट है थर्टी थाउजेंड अगर सिंगल पेमेंट किया है आपने या फिर पूरे साल में किसी पार्टी को वन लाख रुपीज़ का अगेंस्ट कॉन्ट्रैक्टर वर्क के किया है तो वहाँ पे आपको टीडीएस डिडक्ट करना होता है वन परसेंट और टू परसेंट। तो यहाँ सबसे पहला वाला टेन थाउजेंड पे कोई कंडीशन नहीं है, ट्वेंटी थाउजेंड पे भी कोई कंडीशन नहीं है। थर्ड वाला पेमेंट हमने फिफ्टी थाउजेंड का किया है और ये जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो क्रॉस कर चुका है। थर्टी थाउजेंड का सिंगल पेमेंट हो तो हमें टीडीएस डिडक्ट करना है। यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड हमने कर लिया है। अब टीडीएस हम डिडक्ट करेंगे टोटल पेमेंट पे, जो हमने एटी थाउजेंड पेमेंट दे दिया है उसके ऊपर हमें टीडीएस को डिडक्ट करना है। तो अब यहीं से ऑल्ट है ए हम प्रेस करेंगे, वाउचर को ऐड कर लेंगे और जो टीडीएस की बुकिंग करनी है वो मैं कैसे करना है वो आपको शो कर रही हूँ। तो यहाँ पे टोटल एटी थाउजेंड है। एटी थाउजेंड का as because party is individual तो हम इंडिविजुअल वन परसेंट रेट के अकॉर्डिंग टीडीएस का कैलकुलेशन करेंगे। तो एट थाउजेंड का वन परसेंट एट हंड्रेड आता है। तो यहाँ पे कंट्रोल एन करके आप टैली में ही कैलकुलेटर को ओपन करके एंड कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलिए ऑल्ट ए प्रेस कर लेते हैं। राइट हैंड साइड से हम जर्नल वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि टीडीएस की बुकिंग हम जर्नल वाउचर में करते हैं। और यहाँ पे हमें एक और लेजर क्रिएट करने की ज़रूरत है जो टीडीएस कॉन्ट्रैक्टर का लेजर होता है। तो अगर आपके पास लेजर क्रिएटेड है तो सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं क्रिएटेड है तो कैसे क्रिएट करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे शो करती हूँ। तो यहाँ मैंने क्रिएट किया हुआ है टीडीएस ऑन कॉन्ट्रैक्टर 194 सी अंडर हमने सेलेक्ट किया है करेंट लायबिलिटी, क्योंकि ये हमारी लायबिलिटी है, टीडीएस डिडक्ट हम कर रहे हैं तो ये हमारी लायबिलिटी है गवर्नमेंट को पे कराने के लिए, इसीलिए इसको लेजर हम क्रिएट करेंगे ग्रुप के अंडर में, करेंट लायबिलिटी के अंडर में। तो एटी थाउजेंड का वन परसेंट एट हंड्रेड हम यहाँ पे कर देंगे। यहाँ पे हमें डेबिट करना है Suman sharma को एट हंड्रेड से, तो यहाँ पे हम डेबिट कर देंगे Suman sharma को डेबिट एट हंड्रेड से। और अगेंस्ट रेफरेंस आप सेलेक्ट कर सकते हैं किस इनवॉइस के अगेंस्ट आप टीडीएस डिडक्ट कर रहे हैं। और उसके बाद जो टीडीएस वाला लेजर हमने बनाया था वो हम कर देंगे क्रेडिट। नरेशन आप मार्क कर दीजिए कि TDS book for the month of किस मंथ के लिए कर रहे हैं, कितने अमाउंट पे कर रहे हैं। Narration is totally up to you कि कितने डिटेल्स में आप नरेशन मार्क करना चाहते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे दो लाख का परचेस किया सर्विस, उसके बाद यहाँ पे हमने एटी थाउजेंड पे एट हंड्रेड टीडीएस भी डिडक्ट कर लिया है। अब टोटल पेबल बचता है one lakh eighteen thousand two hundred. इतना हमें जो Suman sharma है उनको पे करना है। बट इसमें से भी हमें टीडीएस को डिडक्ट करना है क्योंकि टोटल अमाउंट पे हमें टीडीएस को डिडक्ट करना है। तो one lakh eighteen thousand two hundred का वन परसेंट हम यहाँ पे टीडीएस अगेन डिडक्ट करेंगे बिफोर मेकिंग पेमेंट। तो पेमेंट करने से पहले हमें टीडीएस को डिडक्ट कर लेना है। तो अब जैसे कि हम अगस्त में पे करने वाले हैं तो अगस्त में हम टीडीएस की बुकिंग कर लेंगे और बिफोर सेवेंथ ऑफ अगस्त हम यहाँ पे टीडीएस के पेमेंट की एंट्री कर देंगे। तो कैलकुलेशन कैसे करनी है वो मैंने आपको यहाँ बताया है। कंट्रोल एन करके आप कैलकुलेशन निकाल सकते हैं। तो चलिए अगेन हम जो लास्ट टीडीएस की बुकिंग है वो कर लेते हैं लास्ट अमाउंट पे। तो यहाँ हमने Suman को कर दिया है डेबिट, अमाउंट आप देख सकते हैं, और टीडीएस वाला जो है वो क्रेडिट हो जाएगा डबल वन नाइन टू से। अब आप यहाँ देखेंगे one lakh eighteen thousand eight rupees ये पेबल बच रहा है, इतना हमें Suman sharma को करना है। ऑल्ट ए प्रेस करके हम पेमेंट कर देंगे, राइट हैंड साइड से पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे हम Suman sharma को कर देंगे डेबिट जो भी रिमेनिंग अमाउंट है उससे, और हमारा बैंक हो जाएगा क्रेडिट। नरेशन में हम मार्क कर देंगे कि हम पेमेंट कर रहे हैं, फुल एंड फाइनल पेमेंट कर रहे हैं जो भी रिमेनिंग है। अब आप यहाँ देखेंगे two lakh rupees debit and two lakh rupees credit side में शो हो रहा है, नील हो चुका है पार्टी का लेजर। दो लाख रुपीज़ का हमने टोटल इनसे सर्विस परचेज किया था जिसपे हमने दो टीडीएस डिडक्ट किया है eight hundred and double one nine two. तो दो लाख रुपीज़ का वन परसेंट आप निकालेंगे टू थाउजेंड होता है। तो टोटल टू थाउजेंड हमने टीडीएस डिडक्ट करना था जो कि हमने two thousand TDS deduct कर लिया है। अब यहाँ पे इस टाइप से आप भी कर सकते हैं अकाउंटिंग। अगर पार्ट वाइज पेमेंट करते हैं तो पार्ट वाइज आप देखिए थ्रेशोल्ड लिमिट कब क्रॉस होती है उस समय आपको टीडीएस को डिडक्ट कर लेना है, बुक कर लेना है। अब मैं आपको शो करती हूँ जो हमने टीडीएस को डिडक्ट किया था वो हम कैसे गवर्नमेंट को पे करेंगे। तो चलिए टीडीएस वाला लेजर ओपन कर लेते हैं। टीडीएस ऑन कॉन्ट्रैक्टर 194 सी वाला, यहाँ देखिए eight hundred double one nine two, दो टीडीएस वाली अमाउंट शो हो रही है, ये पेबल है। तो जो हमने पहला टीडीएस डिडक्ट किया था जुलाई मंथ में किया था, तो जुलाई मंथ में हमने बुक किया था फर्स्ट जुलाई को और सेवेंथ ऑफ जुलाई को हम इसको पे कर देंगे। जो टीडीएस का लेजर है वो डेबिट हो जाएगा और हमारा बैंक जो है वो क्रेडिट हो जाएगा। नरेशन में आप मार्क कर दीजिए कि आप टीडीएस पे कर रहे हैं फॉर विच मंथ, उसके लिए आप नरेशन कर सकते हैं और उसके बाद इसको सेव कर लेंगे। अब इसके बाद जो सेकेंड हमने टीडीएस डिडक्ट किया था उसकी पेमेंट की एंट्री कर लेते हैं। तो ऑल्ट ए प्रेस करके अगेन हमें पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट करना है।
डेट चेंज कर लीजिए, जो सेकेंड वाला है वो हमने अगस्त में किया था, अगस्त में पे किया था, तो टीडीएस वाला लेजर हो जाएगा डेबिट और हमारा जो बैंक है वो क्रेडिट हो जाएगा। इस स्टेप से आप देखेंगे जो टीडीएस का लेजर है वो भी नील हो चुका है और जो कॉन्ट्रैक्टर का लेजर है वो भी नील हो चुका है। तो इस स्टेप से आप भी कर सकते हैं। अगर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आप अपने ऑफिस का वर्क करवा रहे हैं, Electricity का कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, तो इस टाइप से आप भी मेंटेन कर सकते हैं tally prime में।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub। आपको वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस को मैंने अपने चैनल में कवर किया है। अभी भी स्टिल मैं कोशिश कर रही हूँ सारे वीडियोस को, सारे इंडस्ट्रीज़ की अकाउंटिंग को कैसे हमें मेंटेन करना है, धीरे-धीरे सारे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.